यूँ तो हिमाचल परदेश में चार लोगसभा की सीटे हैं लेकिन इन चारों सीटों में हमीरपुर लोगसभा सीट सरवादिक होट मानी जाती है जो लगातार पिछले छे चुनावों से बीजेपी का गड़ मानी गई है फिलहाल इस सीट से लगातार तीन बार बीजेपी के युवाचेहरे और बीची सीट के पूरु अध्यक्ष अनुराग सिंग ठाकुर सांसद हैं लेकिन ये सीट अनुराग सिंग ठाकुर के साथ साथ कॉंग्रेस की रन्निती की वज़ा से भी चर्चप है इस सीट पर विजेपत का फैराने का कॉंग्रेस का हर दाव फ्लॉप सिध होता जा रहा है पिछले छे चुनावों में से पहले तीन में जहां पार्टी ने रामलाल ठाकुर के रूप में अपने नेता को चुनावी रन्न में उतारा था लेकिन वो भी इसकी नईया पार नहीं लगा सके जिसके बाद अगले तीन चुनावों में कॉंग्रेस ने ओपी रतन नरेंदर ठाकुर और बाद में राजिंदर राना के रूप में बाहर से आयातित दल बदलू नेताओं को अपना चुनावी योदा बनाया लेकिन उनके ये बाहरी योदा भी लक्ष भेदने में आसफल रहे तीनों बार अनुराग सिंग ठाकुर एक लाग से अधिक मतों से विजए ही रहे राजनेतिक जानकारों का अनुमान है कि इस बार लगतार चौथी बार कॉंग्रिश उधार के दल बदलू नेता पर दाओं खेल सकती है क्योंकि पार्टी ने अपने नेता संभावित रूप से इस सीट से चुनावी रत पर सवार नहीं होना चाहते है यदि ऐसा हुआ तो ये सपस्ट संकेत है कि कॉंग्रिश को संभावत है अपनी पार्टी के अंदर अनुराग ठाकुर के ब्रहमास्तर का काट नजर नहीं आ रहा है अगर मिंपूर पार्लिमेंट हर्की की हम बात करें तो 89 के लोकसावा चुनाव से लेकर एक चुनाव को छोड़कर जो 1996 में हुआ था उसमें कॉंग्रेस जो यहाँ से जीती थी तो बाकी जितने चुनाव हुए है ये वीजेबी की परंप्रागत सीड है और कॉंग्रेस यहाँ पर पहले चुनाव जीती थी नरेंड पर प्रेशर जो है उसके बाद कमजोर होती गही और पार्टी की शायर रननीती होगी कि बीजेबी को बीजेबी के कैंडिडेट से ही जो है काड़ा जा सकता है तो इसी अपणी रननीती के तहत है जो हो पार्टी में उधार के जाये बीजेबी के मुटर है उनकी फुतर है उनको चुनाव में उता रहा उसके बाद रिजंदर राणा जो बीजेपी में थे उनको उतारा और एक बार इस वार भी चर्चा है कि सुडेश चंदर जो बीजेपी के तीन बार इंपी रहे हैं, तो उनको लिया जाएगा, तो मुझे लगता है कि पार्टी कोई इसी रापर है, कि अपने लोग जब चुल वहीं हिमाचल बीजेपी अपने इस ब्रहमास्तर पर फूले नहीं समा रही है, और लगतार सात्मी बार हमीरपूर लोगसबा सीट पर जणडा बुलंद करने के लिए उत्साहित है, परदेश भाजपा इसका श्रे केंदर की मोदी सरकार की नीतियों, सांसद अनुराग ठा थाकुर के नितरत्व, क्षमता और क्षेतर के विकास के प्रती गंभीरता को देती है, लेकिन लगे हाथ बीजेपी इस सीट को लेकर कॉंगरेस पर तीखेत तांज भी कस्ती रही है, व्यंग भरे लेजे में बीजेपी ने कॉंगरेस की गुटबाजी की तरफ इशारा करत चुनावी रनभूमी में योदा नहीं बनना चाहता है। आज हमीर पर संसिदिक शेतर में तो क्या पूरे हिमाचल में भी वैसे कॉंगरेस के परत्याशी आना कानी कर रहे हैं। कॉंगरेस के जितने नेता है, वो तो सब ना कर रहे हैं। के वार इदो दो से कैंडिड लेके आएं। तो उसके लिए शार प्यास कर रहे होंगे। लेकिन जो भी आएगा कैंडिड इस बार भारती अंता पार्टी की चोथी वार लगाता जीत निश्चित है तैह है। और राग ठाकर यहां से द्वारत सांसुत बनेगे। तो ऐसे निश्चित है। वहीं कॉंग्रेस में उमीदवार को लेकर अभी भी अधिकतर नेता पार्टी से अपने कारेकरता नेता को चुनाव मिदान में उतारने के पक्ष धर हैं। और भारी व्यक्ति का विरोध किया जा रहा है। लेकिन बावजुदिस के पार्टी में उपरिस्तर पर एक बार फिर से उमीदवार की संभावनाएं तलाश की जा रही हैं। मगर विरोध की संभावना के मदे नजर पार्टी के अपने नेताओं में नेता विपक्ष मुकेश अगनी होतरी, पूरुपरदेश अग्दिस सुखविंदर सिंग सुखु और उना सदर से विधायक सत्पाल राइजादा के नाम को भी आगे किया है। खुद सर्पाल राइजादा बाहरी उमीदवार का खुल कर विरोध करते हैं और मुकेश अगनी होतरी को कॉंग्रेस का सरवाधिक मजबूत उमीदवार बताते हैं। हालांकि पार्टी दौरा स्वयंग पर मुहर लगाने की खालत में वे पार्टी के हित्मे चुनाव मैदान में लड़ने को तयार हैं। लेकिन इसके लिए स्वयंग की कमजोर आर्थिक हवाला देते हुए रायजादा पार्टी द्वारा चुनावी युद के लिए जरूरी आर्थिक साहिता की शर्त भी साथ जोडते हैं। लेकिन हम पीछे जिली गे थे, हमने अपनी भावनाओं को पार्टी हाईकमान के आगे भगत करा दिया था। कि पार्टी के अंदर रहा कारे करता हैं को टिकट दिय जाये। अब इसके बाद अगर पार्टी हाई कमान को लगता है कि किसी और बेक्ति को टेकर कॉंग्रस पार्टी मजबूत होती है तो वो काम पार्टी हाई कमान के लिगा है कॉंगरस के अंदर बहुत चेह रहे हैं, कॉंगरस के अंदर लीडर्शिक जोगा, वो मुझबूत है, कॉंगरस के अंदर वर्कर इस मुझबूत है, और मेरा अपना ये मानना है, कि चारों लोग सवा जो सीटे हैं मार्चु परदेशकी, उसमें हमीर पुर संस्थियक सेट्र लेहर थी अब तो पीछ पीछे लड़े हैं तो उसमें पार्टी में हें जब से फंड आता है, वो हमें नहीं आया, लेकिन हमने चुनाब लड़े हैं, अपने दम पर लड़े हैं, तारे पर्तों के दम पर लड़े हैं, तो मेरे पास तो एक गरीब आदमी हूं, पैसे की जो एक मार होती है, क्यों ये MP का अलेक्शन है, बड़ा इसमें पैसे का उंफ पर लड़े हैं, वो लड़े, लेकिन आगर वो सारे मना दर्ज देते हैं, और मेरे पर बात आती है, तो मैं तो मना नहीं करने वाला हो, कि मैं तो कांग्रस पार्टी का स्भाई हूं, और सथिया में चुनाब लड़ूंगा, अगर पार्टी है इक मान मेरे पर विश्वास जिताती है और मेरी मदद करती है तो मैं लड़ूँगा लेकिन मेरा अपना मानना है कि पहले जो कांगरेस पार्टी के कदावर निता है उनको आगया के चुनाब लड़ना चाहिए उनको पीछे नहीं हितना चाहिए जहां बल्दान देने की बात हो तो बल्दान भी देना चा सवाल बड़ा ये है कि यदि कांगरेस के अपने निता वास्तव में चुनावी रन से पैर पीछे खींचते हैं तो फिर इस बार पार्टी किसके कंदे पर रखकर सियासी हत्यार चलाएगी ये आने वाला वक्त ही बताएगा एस्टूडे के लिए उनको विशेश झाल झाल